In this lecture we will learn how to create the logic circuits diagram using the universal gate, NOR and NAND gate. Okay, तो ये हमारे पास एक एक्सप्रेशन है यहाँ पे, Boolean expression x y z bar plus z x bar, और हमें इसका लॉजिक सर्किट डायग्राम बनाना है यूजिंग NAND gate या फिर NOR gate. तो दोनों यूनिवर्सल गेट हैं, आप किसी से भी इसका डायग्राम बना सकते हो, ठीक है। चाहे तो आप यूज़ कर सकते हो NAND gate, चाहे तो आप NOR gate use कर सकते हो, ठीक है। अगर हम NAND gate use कर रहे हैं या NOR gate use कर रहे हैं तो उसके लिए करना क्या है, हमें सबसे पहले हमें जो है इक्वेशन जो हमें एक्सप्रेशन मिला है उसको हमें डिज़ाइन करना है यूजिंग द बेसिक गेट्स। तो बेसिक गेट्स हमारे पास क्या क्या है, नॉट है, एंड है और है। तो not, and और और की मदद से हमने जो है इस एक्सप्रेशन को जो है डिज़ाइन कर दिया, ठीक है। तो x dot y dot z bar है, ये इनके बीच में डॉट है तो इसका मतलब एंड, एंड गेट यहाँ पे लगेगा, तो ये लग गया आपका एंड गेट। जेड बार है तो यहाँ पे नॉट गेट लग गया, तो ये आ गया एंड, फिर ये आ गया इस तरह से, इस तरह से इधर भी है जेड एक्स बार, तो जेड है एक्स बार मतलब नॉट, कॉम्प्लीमेंट कर देंगे उसे नॉट गेट लगा के, और ये फाइनली इनपुट हो जाएगा आपके और गेट में, क्योंकि बीच में प्लस है तो यहाँ पे इसको और कर देंगे, तो यहाँ पे हमें फाइनल एक्सप्रेशन ये मिल जाएगा। तो अब हमें, हमने बना दिया अपना circuit diagram using the basic gates. अब हम क्या करेंगे स्टेप टू में, now replace the basic gates with the gates not and or created by NAND gate और NOR गेट, ठीक है। जो हमारे ये बेसिक गेट्स बने हैं, जैसे ये एंड गेट है, ये नॉट गेट है, ये और गेट है, तो हमने ये सीखा था कि कैसे हम NAND gate से जो है एंड गेट डिज़ाइन कर सकते हैं, कैसे हम NAND gate से नॉट गेट डिज़ाइन कर सकते हैं, कैसे हम NAND gate से और गेट डिज़ाइन कर सकते हैं। तो उसको हम पूरा का पूरा यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। तो रिप्लेस कर दिया हमने, तो यहाँ पे देखो, तो ये इक्वेशंस, ये डायग्राम कुछ इस तरीके से बन जाएगा आपका, ठीक है। ओके, सारा का सारा जो है हमने और गेट को भी जो है NAND gate से रिप्लेस कर दिया, NAND gate से जो और गेट बनता है वो बना दिया हमने इसकी जगह, ठीक है। एंड गेट जो नौ NAND gate से जो हमारा एंड गेट बनता है उसकी जगह हमने ये लिख दिया, आ, उसकी जगह हम वो बनाएंगे। इसी तरह से हमारा जो नॉट गेट NAND gate से बनता है उस इसकी जगह हम उसको बना देंगे, ठीक है। तो ये आ गया हमारा, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे ये है जेड है जेड बार, तो यहाँ पे नॉट गेट था वहाँ पे ऊपर पे डायग्राम पे यहाँ पे, तो हमने उसकी जगह क्या लगा दिया यहाँ पे, not gate using the NAND gate, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये मिल गया हमें एक्स वाई, तो यहाँ पे मिल गया हमें एक्स वाई बार, ठीक है। सबसे पहले जो है एक्स वाई है, तीन वेरिएबल हैं हमारे पास, एक्स वाई और जेड। तो हमने क्या करा, पहले एक्स वाई का एंड कर दिया, उसके बाद जब एक्स वाई से हमें एक आउटपुट मिल गया एंड गेट से, उसके बाद हमने उसके साथ जेड के साथ उसको आ, इम्प्लीमेंट कर दिया यूजिंग the AND gate. तो सबसे पहले हमने एक्स वाई पे एंड गेट अप्लाई किया। तो ये देखो, ये जो दो सर्किट दिख रहे हैं, ये जो दो गेट दिख रहे हैं, ये क्या बना रहे हैं, आपका एंड गेट बना रहे हैं, ठीक है। तो ये एक्स को इनपुट किया यहाँ पे, तो एक्स वाई बार मिल गया हमें, और फाइनली हमें क्या मिल गया, ये दूसरा NAND गेट क्या कर देगा, इसको रिवर्स कर देगा, कॉम्प्लीमेंट हट जाएगा हमारा। तो ये मिल गया हमें एक्स वाई यहाँ पे। अब यहाँ पे एक्स वाई मिल गया, यहाँ से जेड गया, और ये फाइनली हमें क्या, इस, इस वाले गेट पे हम इसको इनपुट कर देंगे। अब ये गेट और ये गेट, ये दोनों मिलके बना रहे हैं आपका एंड गेट। क्या बना रहे हैं, एंड गेट। तो ये इनपुट यहाँ से गई जेड बार, और ये यहाँ से मिली हमें एक्स वाई। तो एक्स वाई जेड बार तो हमें यहाँ पे मिल गया, ठीक है, X Y dot Z bar का होल बार हमें यहाँ पे मिल गया। और फिर इस, इस गेट से जब ये इनपुट अंदर जाएगी तो हमें फाइनली ये मिल जाएगा X Y dot Z bar, ठीक है। तो बार हट जाएगा, ठीक है। ये कैसे हो रहा है ये हमने पहले भी डिस्कस किया है कि इनपुट यहाँ पे एक्चुअली दो इनपुट, दो टाइम्स हम इसको यहाँ पे इनपुट, इनपुट प्रोवाइड करेंगे इस गेट को, और यहाँ पे फिर हमारा डी मॉर्गन थ्योरम अप्लाई हो जाएगी और फाइनली हमें ये आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। तो कैसे कैसे डी मॉर्गन थ्योरम को अप्लाई करना है ये आप देखें, डी मॉर्गन थ्योरम जहाँ पे हमने एक्सप्लेन करी है और जहाँ पे हमने NAND गेट और NOR गेट के को भी एक्सप्लेन किया है, वहाँ पे आप इसको देखें तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि ये आउटपुट कैसे आ रहा है, ठीक है। उसके बाद ये मिल गया हमें एक्स वाई जेड बार। अब सेकंड जो पार्ट था जेड एक्स, ठीक है, इसको भी हमें किसमें इनपुट कराना है, एंड गेट में। तो एंड गेट में कराना है तो पहले हमें क्या करना है, एक्स बार निकालना है। तो एक्स का यहाँ पे नॉट गेट लगा के हमें क्या मिल गया, एक्स बार मिल गया, और ये मिल गया जेड, यहाँ पे इनपुट होगा जेड एक्स बार। तो ये और जो ये देख रहे हो ये दोनों गेट, ये दोनों गेट मिलके क्या बना रहे हैं, एंड गेट बना रहे हैं यूजिंग NAND गेट, ठीक है। तो NAND गेट से एंड गेट कैसे बनाते हैं, ये दो हमने यहाँ पे आपके गेट्स लगा दिए, तो ये NAND गेट से एंड गेट बन गया। तो ये एंड गेट है, इतना इतना पार्ट ये आपका एंड गेट है। तो यहाँ पे जब आपका इनपुट होगा तो यहाँ पे मिल जाएगा हमें जेड एक्स बार का होल बार, और फिर जब यहाँ से ये पास होगा ये इनपुट तो हमें मिल जाएगा जेड एक्स बार, ठीक है, ये मिल गया। अब फाइनल आउटपुट देखो किस में इंसर्ट हो रही है, और गेट में इंसर्ट हो रही है। तो और गेट NAND गेट से कैसे बनाते हैं, ये सर्किट है उसका, ठीक है, ठीक है, OR gate using NAND gate, तो ये उसका सर्किट है। तो फाइनली ये इनपुट यहाँ से एंटर हो गई, यहाँ से ये मिल गया, ठीक है। तो यहाँ से मिल गया हमें एक्स वाई जेड बार का होल बार, यहाँ पे मिल गया हमें जेड एक्स बार का होल बार। अब जब ये दोनों इनपुट हो गई तो फिर फाइनल हमें आउटपुट ये मिलेगी, ठीक है। तो कैसा मिला ये, तो ये मिल गया हमें एक्स वाई जेड बार का होल बार, ठीक है, इंटू जेड एक्स बार का होल बार का होल बार, ठीक है, यहाँ पे मिला। फिर यहाँ पे डी मॉर्गन थ्योरम लग गई। देखो डी मॉर्गन थ्योरम और इंडिपोटेंस लॉ बहुत ज़्यादा यहाँ पे यूज़ होता है, ठीक है, इसलिए डी मॉर्गन थ्योरम को आप अच्छे से देख लें और इंडिपोटेंस लॉ को भी ध्यान में रखें कि कैसे वो अप्लाई होता है, ठीक है। अब यहाँ पे डी मॉर्गन थ्योरम लग जाएगी, तो Break the line change the sign, तो ब्रेक कर दिया हमने लाइन और साइन को चेंज कर दिया, डॉट को हटा के प्लस कर दिया यहाँ पे, तो ये बन गया एक्स वाई जेड बार का बार का होल बार, ठीक है, और जेड एक्स बार का होल बार का फिर एक और बार, ठीक है। तो बार से बार कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे मिल गया हमें X Y Z bar plus Z X bar, तो ये हमें फाइनल आउटपुट मिल गया हमें जो कि हमें चाहिए थी, ठीक है। ये मिल गया हमें X Y Z bar plus Z X bar, ठीक है, X Y Z bar plus Z X bar, ठीक है। तो ये हमें सेम आउटपुट मिल गया इस सर्किट से, ठीक है। तो इसको हमने किससे बनाया, NAND गेट से बनाया। इसी तरीके से आप इसी इस पूरे सर्किट को आप जो है इनकी जगह जो है NOR गेट रिप्लेस कर सकते हैं, क्योंकि हमें मालूम है कि how to create the AND gate using NOR gate, how to create NOT gate using NOR gate, how to create OR gate using NOR gate. तो आप सिंपली NOR गेट से भी इसको बना सकते हो, ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है ध्यान देने वाली कि आप इस सर्किट को थोड़ा छोटा भी कर सकते हो। छोटा कैसे कर सकते हैं, तो छोटा इस तरीके से कर सकते हैं जहाँ पे आपके दो जैसे आ, आ, जो है NAND गेट पड़ रहे हैं, ठीक है, तो उनको आप कैंसिल कर सकते हो। जैसे कि आप क्या कर सकते हो, जैसे ये ये है यहाँ पे एक्स वाई, तो इसने क्या कर दिया, एक्स वाई बार दे दिया, ठीक है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो हम सीधा एक्स वाई को सीधा किस में, इसमें भी इंसर्ट कर सकते हैं, इस वाले पार्ट में, ये बीच में एंड गेट बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो हमने सीधा इंसर्ट कर दिया है, ठीक है, इस तरीके से जेड बार दे दिया, यहाँ पे एक्स वाई को सीधा इस एंड NAND गेट में दे दिया, ठीक है। उसके बाद जो ये, ये और ये, अब एक्स वाई जेड बार है, ठीक है, और एक्स वाई जेड बार का होल बार, तो इसको भी हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों एंड गेट को भी, NAND गेट को भी हम यहाँ से हटा सकते हैं। तो हमें मिल गया यहाँ पे एक्स वाई, हमें क्योंकि इंसर्ट एक्चुअली ये करनी है ना, तो ये तो हमें ऑलरेडी यहाँ पे मिल ही गई है, तो फिर इसका और इसका ज़रूरत नहीं है, ठीक है, इसकी और इसकी ज़रूरत नहीं, तो इन दोनों को भी हम हटा सकते हैं। तो ये दोनों हटा दिए हमने, तो फिर सीधा इनपुट किस में चल जाएगी, यहाँ से सीधा यहाँ पे चली जाएगी, तो वो सीधा यहाँ से देखो ये वाले गेट में पहुँच गई। इसी तरीके से जो नीचे वाला पार्ट है इसमें देखो ये और ये दोनों को हम हटा सकते हैं। जेड एक्स बार तो हमें ऑलरेडी यहाँ पे मिल ही गया है, जेड एक्स बार का होल बार तो हमें यहाँ पे मिल चुका है, तो हमें फिर इन दोनों की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे भी हमें एक्चुअली क्या मिला, जेड एक्स बार का होल बार मिला, तो इन दोनों को हम हटा सकते हैं और सीधा हम क्या है इस इनपुट को यहाँ पे डाल सकते हैं। तो सीधा हमने ये इनपुट सीधा यहाँ पे डाल दी, तो इस एक तरह से हमने क्या कर दिया, इसको सर्किट को शॉर्ट कर दिया, ठीक है। तो ये भी सेम वही आउटपुट जनरेट करेगा जो कि ये जनरेट करेगा, ठीक है। तो पहले आपको ये बनाना है, उसके बाद आप चाहो तो इसमें से गेट्स अपने रिड्यूस कर सकते हो। गेट रिड्यूस करने का जो प्रिंसिपल है वो ये है कि जहाँ पे भी दो NAND गेट, ठीक है, सीरियल में होंगे, ठीक है, जैसे ये है, ये और ये, ठीक है, तो आप उनको कैंसिल कर सकते हो, ठीक है, जैसे ये और ये है तो आप इनको कैंसिल कर सकते हो, जैसे ये और ये है तो आप इनको कैंसिल कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपने इस सर्किट को बना दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और इक्वेशन है, यहाँ पे एक्सप्रेशन है, यहाँ पे एक और Y Z plus X Z, ठीक है। तो आपने इसका सर्किट डायग्राम बनाना है यूजिंग बेसिक गेट्स। तो बेसिक गेट से हमने इसको बना लिया, तो वाई डॉट जेड है, एंड गेट लग जाएगा, फिर एक्स डॉट जेड है तो यहाँ पे भी एंड गेट लग जाएगा, और यहाँ पे क्या लगेगा फाइनली और गेट लग जाएगा, तो हमें ये मिल जाएगा। अब रिप्लेस कर सकते हैं हम इसको बेसिक गेट्स को with the gates not and or created by NOR gates. तो हम इसे NOR गेट से बना रहे हैं सर्किट को, ठीक है। तो हमें मालूम है NOR गेट से एंड गेट कैसे बनता है, NOR गेट से और गेट कैसे बनता है। तो ये NOR गेट से एंड गेट का सर्किट है ये, ठीक है। तो ये आ गया आपका वाई बार, यहाँ पे जेड बार मिल गया हमें, और ये देखो आप यहाँ पे डी मॉर्गन थ्योरम लगाएंगे तो आपको फाइनल आउटपुट ये मिल जाएगा वाई डॉट जेड, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या मिला था, वाई डॉट जेड मिला था इस एंड गेट से, तो यहाँ पे मिल गया हमें इस एंड का सर्किट से हमें वाई डॉट जेड मिल गया। इसी तरीके से यहाँ पे आप एक्स और जेड को पास करेंगे तो यहाँ पे एक्स बार मिल जाएगा, यहाँ पे जेड बार मिल जाएगा, ठीक है। अब ये एक्स बार और जेड बार कैसे मिल रहा है इसको आप एक बार उसमें देख लें, आ, उसको देखना है कि how to create not gate using NOR gate, तो वहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा कि ये कैसे एक्स बार हमें कैसे मिला है, जेड बार कैसे मिला हमें, ठीक है। उसके बाद जब ये इनपुट यहाँ पे चली जाएगी एक्स बार जेड बार का होल बार, तो फिर यहाँ पे डी मॉर्गन थ्योरम लग के, ठीक है, सॉल्व करके इस एक्सप्रेशन को ये मिल जाएगा हमें एक्स डॉट जेड मिल गया। और एक्स डॉट जेड को हमें फाइनली किस पे पास करना है, और गेट पे पास करना है। तो NOR गेट से जो और गेट बनता है वो ऐसा बनता है, ये जो सर्किट देख रहे हो आप, ये इतना बड़ा, ये जो दोनों चीज़ें हैं, दोनों गेटों को मिला के ये आपका और गेट है यूजिंग the NOR gate. तो आप इसमें अप्लाई करोगे इसको तो ये मिल जाएगा आपको Y dot Z plus X dot Z का होल बार, और फिर यहाँ पे जाएगा ये, यहाँ पे जाएगा तो यहाँ पे भी क्या होगा, फिर ये ये हमें इस तरीके से मिल जाएगा वाई डॉट, क्योंकि दो इनपुट है ना तो दो इनपुट बन जाएंगी, Y dot Z plus Z X dot Z का बार, ठीक है, plus Y dot Z plus X dot Z का बार का होल बार, ठीक है। फिर यहाँ पे वही आपकी डी मॉर्गन थ्योरम लग जाएगी, तो आप change the sign, break the line, change the sign, तो ब्रेक कर दिया आपने लाइन और साइन को चेंज कर दिया, प्लस को डॉट में बना दिया, तो ये बन गया बार का बार, ठीक है। और बार का बार से बार से बार कैंसिल हो जाता है, ठीक है, तो कैंसिल हो गया। अब ये एक्स, ये पूरी टर्म आपकी एक्स है, ठीक है, तो एक्स डॉट एक्स क्या होता है, एक्स होता है, ये इंडिपोटेंस लॉ कहता है। तो हमें फाइनली आउटपुट हमें ये मिल गई, ठीक है। तो इससे हमें ये क्लियर हो गया। तो जगह जगह पे यहाँ पे आपकी डी मॉर्गन थ्योरम यूज़ हो रही है, जगह जगह पे आपका इंडिपोटेंस लॉ लग रहा है। तो आप इसको करेंगे, समझेंगे तो आपको ईजिली ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आप किसी भी सर्किट को जो है NOR गेट से भी डिज़ाइन कर सकते हैं और NAND गेट से भी डिज़ाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक एग्जांपल और है, ठीक है, ये देखिए यहाँ पे A dot B bar plus C dot A plus B dot D, ठीक है, ये एक्सप्रेशन है, इसको डिज़ाइन करना है हमें। तो ये बेसिक गेट से हमने इसको डिज़ाइन कर लिया। तो ए बी बार, तो बी बार हमने डायरेक्ट इनपुट कर दिया। हालांकि यहाँ पे हम क्या लगा सकते थे, नॉट गेट लगा सकते हैं, बी दे के फिर उसको नॉट कर देते तो यहाँ पे बी बार बन जाता है, लेकिन हमने बी बार डायरेक्ट दे दिया। तो ए बी बार, ठीक है, B dot B dot D, ठीक है, फिर ए, फिर और गेट लगा दिया यहाँ पे, तो ये बन गया A plus B dot D, ठीक है, ए यहाँ से आ गया। और इस वाले पार्ट में हमें मिल गया C dot A plus B dot D, ये मिल गया हमें। इधर से हमें A bar A dot B bar मिल गया। तो फाइनली हमने क्या कर दिया, उसमें और गेट लगा दिया, ठीक है। यहाँ पे देखो ये है ना बीच में और गेट, ये वाला, तो ये और गेट लगा दिया और हमें ये मिल गया। अब हमें इसको NAND गेट से बनाना है इस पूरे सर्किट को। तो हमने क्या कर दिया, पहले रिप्लेस कर दिया। तो ये बेसिक हमारा एंड गेट है, तो अब हम NAND गेट से जो एंड गेट बना सकते हैं वो बना दिया हमने। तो ये बना दिया हमने उसका सर्किट, ठीक है। इसी तरीके से हमने ये वाला जो एंड गेट है ये भी बना दिया। इसी तरह से हमने जो और गेट है ये बना दिया यूजिंग द NAND gate. इसी तरह से जो ये वाला और गेट है ये भी हमने NAND गेट से बना दिया यूजिंग, ये इस और गेट को हमने यूजिंग NAND गेट से बना दिया। ये और का सर्किट है पूरा यूजिंग NAND गेट। इस तरह से हमने जो ये वाला एंड गेट है इसको भी हमने डिज़ाइन कर दिया यूजिंग द NAND gate. तो ये सब बना लिया हमने। तो जब हमने बना लिया तो अप्लाई होंगे इनपुट और फाइनली हमें ये मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से हम इसको क्या कर सकते हैं, शॉर्ट कर सकते हैं। आप इसको करके देखेंगे, शॉर्ट कर सकते हैं। तो शॉर्ट ये कर, ये कर सकते हैं, जो देखो ये वाला नैंड गेट और ये वाला NAND गेट क्या, इसको आप हटा सकते हैं, इसको हटा सकते हैं, ठीक है। इस वाले NAND गेट को और इस वाले NAND गेट को आप हटा सकते हैं, ठीक है, ओके। और, और किसी NAND गेट को हटाने की कोई गुंजाइश नहीं है, ठीक है। तो अगर आपने ये वाला NAND गेट और ये वाला NAND गेट हटा दिया तो ये आ गया आपका सीधा ए बी सीधा किस में इनपुट हो जाएगा, सीधा यहाँ इनपुट हो जाएगा, ठीक है, सीधा यहाँ इनपुट हो जाएगा, क्योंकि ये और ये तो कैंसिल हो गया, ठीक है, ये और ये हट गया। उसके बाद जो है यहाँ से बी डी है, तो बी डी जो है यहाँ से ये और ये हट जाएगा, ठीक है, तो थ्री वाले में चला जाएगा सीधा इनपुट, ये बीच के दोनों हट गए ना, टू से थ्री वाले में चला जाएगा, तो टू से थ्री वाले में चला गया इनपुट सीधा, ठीक है। बाकी ए है, ए, ए को सीधा हमने यहाँ पे देखो यहाँ से ए बार, ये, ये इसका शॉर्टकट क्या कर दिया उन्होंने, सीधा ए बार कर दिया यहाँ पे। यहाँ पे तो ये गेट रहेगा ही रहेगा। अब यहाँ पे मैंने ए लिखा है, यहाँ पे ए लिखा हुआ है और यहाँ पे ए बार है, तो ए बार कर दिया, इसका मतलब यहाँ पे ये गेट है, तो यहाँ पे ये गेट है ऑलरेडी, ठीक है, समझ रहे हो आप। यहाँ पे बनाया नहीं है लेकिन ये गेट यहाँ पे ये वाला है। उसके बाद यहाँ पे सी है, सी सीधा किस में चला गया आपका, इस वाले में, फोर में चला गया, फोर्थ वाले गेट में चला गया। अब ये वाला जो गेट है ये इससे कैंसिल हो गया, ये वाला जो गेट है ये कैंसिल हो गया, ठीक है। तो ये इससे कैंसिल हो गया, तो ये दोनों हट गए, तो ये सीधा फोर की इनपुट आउटपुट जो है सीधा कहाँ चलेगी, फिफ्थ में चलेगी। तो फोर की आउटपुट सीधा किसमें चलेगी, फिफ्थ में चली गई, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप इनको बना सकते हैं। ओके, पहले आप स्मॉल जो एक्सप्रेशन है उसको बनाएं, उसको प्रैक्टिस करें, फिर आपको समझ में आ जाएगा ये, ठीक है, कैसे कैसे इसको बनाना है, कैसे कैसे इसको करना है। ओके, यहाँ पे एक और एग्जांपल है हमारे पास, A plus E bar dot B plus C dot D, ठीक है, एक और एग्जांपल है, ठीक है। तो पहले बेसिक सर्किट हमने बना लिया इसका, ठीक। उसके बाद हमने क्या करा, NOR गेट से बना रहे हैं हम, NAND गेट से बना रहे हैं हम इसे। तो NAND गेट से फिर जो बेसिक जैसे OR गेट है, तो NAND गेट से जो OR गेट बनता है उसकी जगह वो बना दिया हमने, ठीक है। NAND गेट से जो AND गेट बनता है उसकी जगह हमने वो बना लिया, ठीक है। इसी तरह से हमने यहाँ पे एक और OR गेट बना लिया और यहाँ पे ये AND गेट बना लिया। अब जब बना लिया, ये सर्किट हमारा बन गया, इसमें ये देखो कि सीरियल में कौन से आ रहे हैं, कौन से NAND गेट आ रहे हैं, तो वो आपस में कैंसिल हो जाएंगे। देखो जैसे ये सी डी है, तो यहाँ पे हमें क्या मिलना था, सी डी बार मिलना था। यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, सी डी बार मिलेगा, सी इंटू डी बार मिलेगा। फिर वो अंदर जाएगा तो वो बाहर हट जाएगा, फिर यहाँ पे आएगा तो वो सी डी बार ही मिलेगा। तो जब हमें सी डी बार ही इनपुट करना है तो इन दोनों की ज़रूरत नहीं है हमें, सीधा सी डी बार तो हमें यहाँ मिल गया ना, तो ये वाला गेट यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो ये गेट यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ए बार ई है, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ पे क्या कर दिया इसने, गेट हटा दिया। यहाँ पे ये दोनों गेट रहेंगे। ए बार मतलब, ए बार का मतलब यहाँ पे अंडरस्टूड है कि यहाँ पे एक नॉट गेट है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे बनाया नहीं है लेकिन वहाँ पे नॉट गेट है, ठीक है। ई बार है तो उसने क्या करा, ये इस गेट को हटा दिया तो यहाँ पे सीधा ई बन गया, तो ई बार हमें देना है, ठीक है। तो ओके, तो आ, क्या होगा फिर यहाँ पे ये दोनों गेट हट जाएंगे, ये दोनों गेट हट जाएंगे, तो टू का इनपुट सीधा किस में जाएगा, थ्री में चला गया। टू का इनपुट सीधा थ्री में चला गया। अब बी है यहाँ पे, तो ये बी बार कर दिया। बी बार मतलब यहाँ पे ये वाला जो नॉट गेट है ये ऑलरेडी अवेलेबल है, यहाँ पे बना हुआ नहीं है, ठीक है। यहाँ पे दिखा नहीं रखा सर्किट में, लेकिन ये बना हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इससे ज़्यादा इसको शॉर्ट नहीं कर सकते इस सर्किट को, ठीक है। उसके बाद जो है थ्री का जो इनपुट है वो सीधा किस में गया, फोर में गया, और फोर से फाइव में चला गया, ठीक है। फाइनल आउटपुट मिल गया। तो हमारे टोटल गेट जो कैंसिल हुए वो कौन से कैंसिल हुए, बस ये दोनों कैंसिल हुए, एक ये और ये आपस में कैंसिल, इन दोनों की ज़रूरत नहीं इसलिए इनको हटाया हमने बस। बाकी सारे अवेलेबल है। ए बार भी है, ठीक है। ए बार का मतलब यहाँ पे एक नॉट गेट है, ठीक है। ई बार है, यहाँ पे ई कर दिया तो यहाँ पे एक्चुअली क्या है, यहाँ पे भी एक नॉट गेट है, तभी तो ई मिला यहाँ पे, है ना। ई बार ई मिला, यानी कि यहाँ पे क्या एक नॉट गेट है, तो वो बना नहीं रखे इस सर्किट में जो ये आ, जो हमने इस सर्किट को जो थोड़ा और छोटा किया है तो उसमें यहाँ पे बना नहीं रखा, लेकिन यहाँ पे सर्किट, यहाँ पे वो गेट अवेलेबल है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है हम सर्किट्स डिज़ाइन कर सकते हैं यूजिंग the NAND gate और NOR गेट, इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल गेट कहते हैं। ओके, तो इनमें जो मैक्सिमम जो हमारा जो थ्योरम्स यूज़ होती हैं, एक तो हमारी जो डी मॉर्गन थ्योरम यूज़ होती है, दूसरी हमारी इंटरपोटेंस लॉ बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है। तो अगर आपको ये दोनों थ्योरम्स और इंटरपोटेंस लॉ समझ में आते हैं तो आप इजीली जो है इस सर्किट्स को डिज़ाइन कर सकते हो, कैसे आउटपुट किसकी निकल रही है ईजिली आप निकाल।